Hello and welcome friend, स्वागत है आप सभी का YouTube channel masters in ethical hacking पे। और आज हम जानने वाले हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। आज मैं आपको बताऊंगा किस तरह से हम एक खुद का search engine क्रिएट करके सिक्योर सर्फिंग कर सकते हैं। अब क्वेश्चन आता है कि उसकी कोडिंग भी होगी, तो कोडिंग भी मैं आपको बता दूंगा कहाँ मिलने वाली है और प्रैक्टिकल भी बता दूंगा ये कैसे कैसे इस पर आप वर्क कर सकते हैं। इन सब के साथ मैं आपको बता दूं, search engine जो होता है, जैसे कि आपने देखा होगा google, याहू वगैरह ऐसे बहुत सारे search engine के बारे में आपने देखा होगा। ज़्यादातर क्या करते हैं, आप जो भी चीज़ इन चीज़ इस जगह पे जाके सर्चिंग करते हैं तो वो उन चीज़ों का रिकॉर्ड रखते हैं अपने पास। आपने कई बार देखा होगा कि मान लीजिए आपने कोई भी चीज़ शॉपिंग के लिए सर्च करी है तो अगली बार से जो एडवर्टाइजमेंट आपके पास आएंगी वो उसी तरह की आएंगी। दैट मीन्स इनके अंदर का जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है वो इन्हें बताता है कि आप किस चीज़ में इंटरेस्ट रखते हैं और उसी तरह की चीज़ों को आपको प्रोवाइड कर देते हैं ये लोग। तो इससे एक बात तो क्लियर हो जाती है कि कहीं ना कहीं आप जो भी चीज़ें इन पे सर्चिंग कर रहे हैं उन चीज़ों पे नज़र रखी जा रही है। तो ऐसी कंडीशन में सिक्योर होना बहुत ज़्यादा मायने रखता है और किस तरह से हम बच सकते हैं इस तरह की चीज़ों से। तो ज़्यादा बेहतर ये है कि हम अगर cyber security फील्ड से हैं तो खुद के बनाए हुई चीज़ों पर काम करें। तो उसके लिए बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन ये है जिसके बारे में मैं आपको करूँ, और ये आप अपने android फ़ोन पर ही कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये जो फाइल हम यूज़ करने वाले हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा। दूसरा आपको करना कुछ नहीं है, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बता देता हूँ। कमांड देनी है गिट क्लोन और जो लिंक आपने कॉपी किया था वो कर दीजिए पेस्ट। जैसे ही आप इस लिंक को पेस्ट करेंगे और पेस्ट करने के बाद आपको N N C D C R X यानी जो इस टूल का नाम है वो आपको लिखना होगा। उसके बाद बात आ जाता है एन एन सी डी लिख के सी आर एक्स का मतलब ये हुआ कि आपने सी आर एक्स नाम से एक फोल्डर यहाँ पे क्रिएट कर दिया है। सिर्फ लिंक कॉपी और पेस्ट करने से ऐसा नहीं होगा। दूसरा, इसे बहुत कम टाइम में ही आसानी से डाउनलोड हो जाएगा। आफ्टर डाउनलोडिंग कुछ चीज़ें हैं जैसे कि इसकी रिक्वायरमेंट्स फुलफ़िल करना ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि आप सीधे गिट क्लोन करेंगे और ये लिंक आपके यहाँ पे इंस्टॉल, मतलब आपका जो मोबाइल है उसमें इंस्टॉल हो जाएगा टर्मक्स में जाके। ये मैं कर रहा हूँ टर्मक्स ऐप में, आप चाहें तो इसे काली लिनक्स के अंदर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो उसके बाद जैसे ये इंस्टॉल हो जाए तो कुछ इसकी रिक्वायरमेंट फुलफिल होनी चाहिए। अगर लोगों को दिक्कत आए तो ये जो लिंक है यानी कि जो आपको डिस्क्रिप्शन में मिलने वाला है वहाँ जाके आप देख सकते हैं कि कौन-कौन सी चीज़ों को आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा जिससे कि ये सही ढंग से वर्क करे। तो आप देखेंगे ये इंस्टॉल हो चुका है। उसके बाद मैं कमांड देता हूँ एल एस और आप यहाँ देख सकते हैं बहुत सारी फाइल्स जो हैं हमने सी आर एक्स के अंदर इसे किया था तो ये फाइल्स मिल गई हमें। यहाँ अब इसे इंस्टॉल करने के लिए कमांड देनी है dot slash manage dot S H. तो मैनेज डॉट एस एच आ ही रहा है इसमें। दूसरा आपको एक और कमांड देनी है अपडेट अंडरस्कोर पैकेजेस। तो जो पैकेजेस हैं इसके अंदर, मतलब इसको चलाने के लिए जो ज़रूरी पैकेजेस हैं वो भी इसके अंदर आसानी से इंस्टॉल हो जाएंगे ताकि आप उस पर काम कर पाएँ। तो जैसे ही मैंने ये कमांड दी आप देखेंगे इसमें बहुत टाइम लगेगा। तो एग्जैक्टली, uh, मैंने पहले किया हुआ है उन रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल, तो इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा मुझे। लेकिन जब आप इसे फर्स्ट टाइम करेंगे तो आपको थोड़ा टाइम लग सकता है। तो आप देखेंगे रिक्वायरमेंट ऑलरेडी सेटिस्फाइड, तो जो भी रिक्वायरमेंट थी इसकी वो सेटिस्फाइड है।
अब बात आती है इसे यूज़ करने के बारे में, तो चलिए मैं इसे यूज़ कर लेता हूँ। यहाँ मैंने कमांड दी पाइथन स्पेस, आपको जाना है उसी फोल्डर में सी वाले में। तो सी के अंदर एक पेज मिलेगा आपको, ये ऐसी एरर आ सकती है अगर आप सीधे लिखेंगे। मैं स्क्रीन क्लियर करके आपको समझाता हूँ। हाँ, मैंने यहाँ कमांड दी C D space C R X. आप देखिए इस सी आर एक्स के अंदर एक पेज बन जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं वेब ऐप डॉट पाई। तो इसी से वो चीज़ चलनी है। तो आप समझ गए होंगे कि ये फाइल कहाँ पे जो मैं अब आपको कोड देने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, इसे बंद करने के लिए कमांड देंगे C D space dot dot, इससे जो करंट डायरेक्टरी है वो बंद हो जाएगी। और रन करने के लिए अब हमें कमांड देनी है पाइथन वाली कमांड। तो चलिए हम कमांड देते हैं पाइथन स्पेस सी आर एक्स फोल्डर है तो सी आर एक्स स्लैश, अब फोल्डर के अंदर फाइल का नाम था वेब ऐप, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा web app dot P Y. तो Python space C R X slash web app dot py ये कमांड आपको देनी है। जैसे ही आप ये कमांड देंगे तो ये जो टूल है वो रन होना स्टार्ट हो जाएगा। ये वेब ऐप डॉट पाई आप समझ गए होंगे मैंने कहाँ से दिया, इसीलिए मैंने यहाँ आपको दिखाया है। तो डेफिनेटली जैसे ही आप एंटर करेंगे आप यहाँ पढ़ सकते हैं control C to quit, control C press आपको करना है क्विट करने के लिए, और आपको एड्रेस पे जाना है एक सौ सत्ताईस dot zero dot zero dot one और एट एट एट, ये पोर्ट नंबर और रनिंग। तो आपका जो एक तरह से लोकल होस्ट होता है वहाँ पे ये रन करेगा। अब मतलब पर्टिकुलर वेबसाइट पे जाके आप इसे नहीं चला रहे हैं, एक तरह से लोकल होस्ट ही आपको यहाँ पे मिल गया, वहाँ पे आप इसे रन कर सकते हैं। तो आई विल शो कि ये आपको कहाँ मिलने वाला है। देन uh, यहाँ मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए यहाँ आपको सीधा कुछ नहीं लिखना है, सेम यही चीज़ें लिखनी है, आ, या ये एड्रेस लिख देना है एक सौ सत्ताईस dot zero dot zero dot one और एट एट एट। तो जैसे ही आप ये चीज़ें यहाँ पे लिखेंगे पोर्ट नंबर के साथ, ये जो है चलना स्टार्ट हो जाएगा। ये जो search engine है वो रन करना स्टार्ट हो जाएगा। आप देखेंगे ये फ्रेश वे में रन हो रहा है और यहाँ आप कोई भी चीज़ सर्च कर सकते हैं जो भी आप सर्च करना चाहें, तो एकदम सेफ है और सिक्योर भी है। यहाँ आपकी जो भी सर्चिंग है उन्हें ट्रैक नहीं किया जाएगा। दूसरी बात यह है कि एकदम सिक्योर तरीके से आप ऐसा कर पाएंगे। एंड आफ्टर ऑल मैं आपको दिखा देता हूँ, तो ये देखिए जो भी मैंने सर्च किया एकदम वैसे ही जो दूसरी वेबसाइट्स पे आपको मिलता है उसी तरह से ये सर्च करके दिखाएगा। फास्ट भी है, इमेजेस ऑल न्यूज़ेस, ये सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ आपको मिल सकती है। तो नंबर ऑफ़ रिजल्ट्स आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा है। इंजन्स कैन नॉट रिज्यूम्स, कुछ छोटी मोटी प्रॉब्लम्स ऐसी हो सकती हैं टाइम आउट वाली, कई बार नेट की स्पीड और ऐसी कई दिक्कतें होती हैं उनकी वजह से आपको दिखाएगा। तो अब हम बात करते हैं इमेजेस देखनी है तो इमेजेस पे क्लिक कर सकते हैं। अबाउट पे आप क्लिक करेंगे, इस चीज़ की पूरी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी कि ये search engine वास्तव में है क्या। मेटा search engine मतलब जो दुनिया भर के सर्च इंजन्स का इस्तेमाल करके आपको रिजल्ट शो करता है। तो यहाँ इसे आप एक अपने सेपरेट search engine के तौर पे, सिक्योर search engine या प्राइवेट search engine के तौर पे इसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आप यहाँ पढ़ सकते हैं, google आपके रिकॉर्डिंग ट्रैक करता है जो भी आप सर्च कर रहे हैं, लेकिन ये नहीं करता। टेक्निकल डिटेल्स वगैरह सारा कुछ इसमें लिखा हुआ है। How can I make it own, ये देखिए कोड यहाँ पे लिखा हुआ है, आप अपना कैसे बना सकते हैं इसे। तो आप देखिए कोड ले लीजिए, गिटहब पे भी है ये, और आसानी से आप इसे वहाँ से बना सकते हैं। आपके माइंड में इसको लेकर जितने भी क्वेश्चन हैं या अबाउट और प्रेफरेंसेस में जाके एकदम आप वहाँ से इन्हें क्लियर कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा।